नमस्कार, Capital TV उत्तर प्रदेश देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ आर्जु दुबे उत्तर प्रदेश में सुभाश्पा की साब्धान यात्रा के दौरान ओम प्रकाश राजबर हर जिले में जाकर लोगों को रेली और रोट शो कर रहे हैं वहीं अब बीते दिनों सुभाश्पा छोड़ने वाले नेता रामजीत राजबर ने ओपी राजबर पर गंभीर आरोप लगाए हैं देखिए इस रिपोर्ट में अब मौ में सुभाश्पा प्रमुख की साब्धान यात्रा होने वाली है इसको लेकर ओम प्रकाश राजबर के बेटे अरुन राजबर का दावा है कि रेली में करीब 15,000 लोगों के आने की उमीद है जिस पर मौ के पूर्व सुभाश्पा जिला अध्यक्ष रहे और वर्तमार में स्वाविमान पाटी के जिला अध्यक्ष रामजीत राजफर का बयान आया है पूर्व सुभाश्पा नेता ने कहा जो 15,500 और 10,000 की बात करते हैं ऐसा कुछ नहीं है हम लोगों ने भी गाउं गाउं में जाकर काडर की बैठक की है पूर्व सुभाश्पा नेता ने कहा ऐसा कुछ भी नजर नहीं आ रहा है अगर इनकी कुछ भीड भी होगी तो साफधान यात्रा के साथ चलने वाले लोग हैं वो ही हर जगा गाड़ियों को ले जाने का काम करते हैं उधर मौँ चनपत में किसी गाउं में कोई आने के लिए तैयार नहीं है रेलियों में पैसु के दम पर भी जुटाई जा रही है उन्हें जनता वारा नसी भेज कर दाम लेगी दरसल बीते लंबे वक्त से सुभाशपा की साथान यात्रा जारी है इस दौरान पार्टी अध्यक्ष ओंप्रकाश राजबर हर जिले में ये यात्रा कर रहे हैं वे कई मौकों पर अखिलीश यादव पर जुबानी हमला करते हुई दिखाई दिये इसके अलावा उन्होंने कई बार सीम योगी आदित्यनात की जमकर तारीफ की है वहीं उनके पार्टी के पूर्ट निताओं ने भी उन पर कई आरोप लगाए हैं यह यात्रा एक महिने तक यूपी के सभी 75 जिलों से होकर बिहार की राजधानी पटना के इतिहासिक गांधी मैदान में 27 ओक्टूबर को पार्टी के 20 संस्थापन दिवस पर खतम होगी पार्टी के संस्थापना दिवस पर आयोजित 27 ओक्टूबर की विशाल रेली ओम प्रकाश राजभर संबोधित करेंगे इससे पहले सुहेल देव भार्टी समाज पार्टी और उनके सहीयों के भागिदारी पार्टी के नेता कारे करता भी शामिल होंगे यूपे में सुभाशवा की सावधान यात्रा जारी है वहीं दूसरी और ओम प्रकाश राजबर पार्टी के पूर्वनेता रामजीत राजबर पर जमकर हला बोल रहे हैं फिलाल के लिए इस कबर में बस इतना ही जुडरी कैपिटल टीवी उत्तर प्रदेश के साथ नमस्कार